नमस्कार फ्रेंड्स, ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर रजिस्ट्रेशन फॉर्म है ये BPSC Bihar public service commission. यहाँ पर school teacher head master recruitment examination 2023, तो ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन है। रजिस्ट्रेशन को कैसे फिल करना है विदाउट मिस्टेक के, आइए जानते हैं। सबसे पहले फर्स्ट नेम यहाँ पर आपको लिखना है, उसके बाद कैंडिडेट मिडिल नेम्स है तो डालेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। उसके बाद लास्ट नेम जो है आपको फिल करना होगा। जैसे मोहन कुमार है तो मोहन फर्स्ट में रहेगा और लास्ट में हो जाएगा आपका कुमार। यदि मोहन कुमार यादव है तो फर्स्ट में मोहन से मिडिल में आपका हो जाएगा कुमार और लास्ट में हो जाएगा यादव। उसके बाद फादर्स नेम डालना है टेंथ की मार्कशीट के अनुसार। यदि आप विवाहित महिला हैं तो यहाँ पर पति का नाम डालेंगे। मदर्स नेम की जगह मदर्स नेम टेंथ की मार्कशीट के अनुसार। आईडी को टाइप को सिलेक्ट करेंगे, आधार कार्ड को आधार नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद लोड आधार पीडीएफ, आपको 100 के बी से कम का पीडीएफ बनाकर आधार कार्ड का यहाँ पर अपलोड करना होगा और व्यू करके चेक कर लेना होगा। Are you citizen of India है तो यस करना होगा। Are you a permanent resident origin of the state of Bihar है तो यस, नहीं तो no. Do you belong to any reserve category, चूंकि अब जब भी आप यहाँ नो कर देंगे बिहार स्टेट से नहीं है तो ये कॉलम ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएंगे। और ये जो S C, E W S, E B C, B C जो दिख रहा है, यदि आप बिहार के होते और आप यस करते तो ये सारे ऑप्शन ओपन होते, तो आप अपनी जो भी रिजर्व कैटेगरी है उस पर क्लिक करके आवेदन कर सकते थे। बट चूंकि मैं अदर स्टेट से हूँ तो मैंने यहाँ नो कर रखा है, तो ये कॉलम जो है कैटेगरीज जो है ऑटोमेटिकली क्लोज हो गई है, हम इन्हें फिल नहीं कर सकते हैं। अदर स्टेट का जो है जनरल से ही काउंट होता है। अगला स्टेप देखिए आप, मैरिटल स्टेटस, मैरिड अनमैरिड जो भी है सिलेक्ट करेंगे, जेंडर मेल या फीमेल सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर ऑप्शन है are you grandson granddaughter freedom fighter as per advertisement है तो यस, नहीं तो नो। ठीक इसी प्रकार डिसेबिलिटी के लिए यस और नो करना होगा। अगला option are you an ex serviceman है तो यस, नहीं तो नो। और पंचायती राज संस्था एवं नगर निकाय संस्थागत नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक हैं तो यस करेंगे, नहीं तो नो करना होगा। उसके बाद आपको बीएड सेलेक्ट कर लेना होगा और इनमें से आप अपनी एलिजिबिलिटी को देख लीजिए। यदि आप केवल कंप्यूटर विज्ञान विषय के साथ हैं या फिर संगीत विषय के हैं या फिर संगीत ललित कला से हैं, विशेष विद्यालय से हैं, तो ये कॉलम आपके लिए अलग बने होते हैं। चूँकि यहाँ बीएड, बीएड, एमएड से रिलेटेड जो भी कैंडिडेट हैं संबंधित वर्ग के संबंधित सभी विषयों के लिए, तो यहाँ पर टिक कर देंगे आप, ओके।
तो यहाँ आप देख सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्षीय डिप्लोमा धारक अभ्यर्थी संबंधित वर्ग के संबंधित सभी विषयों के लिए। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता दक्षता परीक्षा, अब दक्षता परीक्षा जो लिखा हुआ है उसके ब्रैकेट में दे दिया गया 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक है, तो आपको ये नीचे वाला जो केवल दक्षता परीक्षा लिखा है ये सिलेक्ट करना होगा। यदि नहीं है, यदि आपके द्वारा उत्तीर्ण पात्रता है केवल, तो आपको ऊपर वाला चूज कर लेना है, पात्रता परीक्षा और ऑब्लिक दक्षता एवं पात्रता परीक्षा, ये वाला स्टेप आप सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप 2012 से पूर्व नियुक्त एवं कार्यरत शिक्षक नहीं है तो आपको ऊपर वाला सेलेक्ट करना है। यदि शिक्षक है 2012 से तो आपको नीचे वाला सेलेक्ट करना है। समझ में आ गया होगा आपको। अब देखिए यहाँ पर आप इनमें से किस पात्रता, दक्षता एवं पात्रता परीक्षा की योग्यता धारण करते हैं, तो यहाँ पर आप सी टेट वाले पेपर पर क्लिक कर देंगे। बिहार टेट है दक्षता परीक्षा छः से आठ प्रारंभिक विद्यालय अध्यापक के लिए, या फिर बिहार स्टेट पेपर फर्स्ट है, बिहार स्टेट पेपर सेकंड है, जो भी है इनमें से सिलेक्ट करेंगे। इनमें से कोई नहीं है मेरे पास तो मैंने सी टेट को यहाँ सिलेक्ट कर लिया है। सी टेट है सेकंड वाला, छः से आठ वाला, तो वो मैंने सिलेक्ट कर लिया है। अगला स्टेप देखिए, सी टेट पेपर सेकंड का जो प्रमाण पत्र है, यदि उस पर सर्टिफिकेट नंबर है तो वही अपलोड करेंगे। यदि मार्कशीट पर सर्टिफिकेट नंबर है तो मार्कशीट अपलोड करेंगे और मार्कशीट पर जो सर्टिफिकेट नंबर दिया है वो यहाँ पर डाल देंगे। ठीक है, यदि सर्टिफिकेट पर सर्टिफिकेट नंबर नहीं है तो। उसके बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट सौ के बी से कम का पीडीएफ बना के अपलोड करते हैं। आप इनमें से किस विद्यालय अध्यापक की अनिवार्यता अनिवार्य अर्हता रखते हैं, तो यहाँ दो विभाग दिए गए हैं, शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक पद के लिए या फिर कल्याण विभाग के पिछड़ा एवं अति पिछड़ा वर्ग विद्यालय अध्यापक के लिए। नीचे वाले में देखिए वैकेंसियाँ कम है इसमें, और इसमें वैकेंसियाँ सबसे ज़्यादा है शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक पद के लिए। ठीक है, और अधिक जानकारी आप नोटिफिकेशन को रीड करेंगे तो दोनों पदों के बारे में अच्छे से जानकारी आपको होगी। फिलहाल चूंकि मुझे शिक्षा विभाग के विद्यालय विद्यालय अध्यापक पद के लिए करना है, इसमें वैकेंसियाँ लगभग बत्तीस तैंतीस हज़ार है टोटल, और जो टोटल वैकेंसी यहाँ पर उनहत्तर हज़ार से कुछ ऊपर दी गई हैं वो अलग अलग विभागों में अलग अलग तरीके से हैं। ठीक है, बट चूंकि छः से आठ में मुझे अप्लाई करना है तो मैंने इसको चूज़ कर लिया शिक्षा विभाग के विद्यालय अध्यापक पद के लिए। ठीक है, अभी देखिए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हो रहा है चौदह नवंबर तक, और दस नवंबर से आपका जो कंप्लीट फॉर्म है वो ऑनलाइन स्टार्ट होगा, ऐसा यहाँ पर नियम बताया गया है। तो लैंग्वेज क्वालिफाइंग पार्ट वन क्या है आपके पास, हिंदी, बंगला, उर्दू सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। पोस्ट अप्लाइड जो आपने किया है छः से आठ टीचर education डिपार्टमेंट के लिए।
तो यहाँ पर जो सिलेक्ट सब्जेक्ट है वो आप यहाँ देखिए, अंग्रेजी है, उर्दू है, गणित एवं विज्ञान है, संस्कृत है, सामाजिक विज्ञान और हिंदी। तो चूँकि मैं हिंदी से हूँ और छः से आठ टीचर के लिए education के लिए हमने हिंदी को यहाँ सेलेक्ट कर लिया है। आप किस सब्जेक्ट है, आप कौन सा है, तो आप उसके हिसाब से सिलेक्ट कर लेंगे। अगला स्टेप आपके सामने, यहाँ पर अपना एड्रेस को फिल कर लेंगे। फर्स्ट लाइन में अपने जो भी गांव शहर का नाम है, सेकेंड लाइन में आपका जो पोस्ट थाना है, थर्ड में आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट है, जिला है, उसके बाद स्टेट को सिलेक्ट कर लेंगे और पिन कोड डाल देंगे, जो भी आपका एरिया पिन कोड है, पोस्टल पिन कोड है, डाक खाने वाला। Sorry, you have required essential qualification criteria for this post as mentioned in the advertisement. For details please read the advertisement carefully. जो एलिजिबिलिटी, जो education अर्हता क्राइटेरिया आप भर रहे हैं वो पूर्णतः सत्य है, तो इसके लिए आपको यस करना होगा। ईमेल डालकर फिर दोबारा से ईमेल डालेंगे और उसे वेरीफाई करेंगे। मोबाइल नंबर डालेंगे, सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे और ओटीपी को वेरीफाई करेंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर कैप्चा फिल करेंगे और सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करने से पहले पूरे फॉर्म को अच्छे से चेक कर लीजिए तसल्ली से, उसके बाद ही सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करें। तो मैंने सब कुछ यहाँ चेक कर लिया है। अब हमें सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करके रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर देना है। तो आप सभी 14 नवंबर तक अपने रजिस्ट्रेशन जल्द से जल्द करें, क्योंकि 10 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट होने वाले हैं और 14 के बाद आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएंगे। जिन लोगों ने 14 तक रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं Bihar school teacher headmaster के, वही 25 नवंबर तक अपना आवेदन यानी कि फॉर्म को पूर्णतया फाइनल सबमिट कर सकते हैं। तो चलिए कैप्चा फिल करके रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं अभी 5 नवंबर है और आज शुरुआत है रजिस्ट्रेशन की। कितनी आसानी से हो गया है, कोई ऐसी समस्या नहीं आई है, एक बार में ही बड़े अच्छे से हो गया है। तो देख सकते हैं registration submit successfully, school teacher oblique headmaster recruitment examination 2023। तो चलिए इसको हम, अ, कंट्रोल बी से और सेव कर लेते हैं पीडीएफ फाइल बनाकर अपने कंप्यूटर में। यदि आपके पास कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है, मोबाइल से कर रहे हैं, तो आप इसका फ़ोटो खींच लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख कर रख लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला आईडी पासवर्ड है। इसी से आपका पूरा प्रोसेस होगा जब तक आप पूरा फाइनल राउंड को पार नहीं कर लेते विद एग्जाम रिजल्ट के मिला के सब कुछ। तो ठीक है, हम साइट को दोबारा से ओपन करते हैं और इसे लॉगिन करके देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या होता है।
इस प्रकार से हमने वेबसाइट को ओपन कर लिया है और हम यहाँ पर यूज़र नेम डालेंगे अपना और पासवर्ड डालेंगे, कैप्चा फिल करके लॉगिन करके। अब इसकी जो आगे का प्रोसेस है वो पेमेंट का है। जब आप पेमेंट सक्सेसफुली कर लेंगे तो फिर आपका 10 नवंबर से फॉर्म फिल करने के लिए आवेदन ओपन होगा और 25 नवंबर तक चलेगा। इस बीच में आप समय से पहले अपने फॉर्म को आसानी से सबमिट करेंगे सेकंड स्टेप में। अब ये पार्ट वन है और उसके बाद जो है 10 नवंबर से पार्ट सेकंड शुरू होगा, जो फॉर्म फिल करने वाला है सेकंड पार्ट। अभी पेमेंट तक का ही प्रोसेस यहाँ पर रखा गया है आयोग की तरफ से, तो उतना ही प्रोसेस आपको वीडियो के माध्यम से दिखाया जा रहा है। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार से आपके सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाता है, जहां पर आपको देखने को मिलता है you have not completed your application process, please make payment. तो यहाँ पर क्लिक here for payment पर आपको क्लिक कर देना होगा। अगला स्टेप पेमेंट का है और आपके सामने है। अब आपको प्रोसीड बटन पर क्लिक करना होगा। अगला ऑप्शन पेमेंट मोड का है और यहाँ से net banking, debit card, credit card किसी के माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। Mobile number, payer name, email ID optional है, डालें तो ठीक, ना डालें तो कोई बात नहीं। अदर डेबिट कार्ड है तो अदर पर, यदि आपके पास रुपे डेबिट कार्ड है तो रुपे डेबिट कार्ड का प्रयोग कर सकते हैं, किसी भी बैंक का हो यहाँ पर यूज़ होगा। ठीक है, तो यहाँ पर अदर डेबिट कार्ड है और चूँकि एस बी आई का है मेरे पास, तो हम यहाँ प्रोसीड नाउ करेंगे और यहाँ पर अपनी डिटेल्स को फिल करेंगे। अगला स्टेप आपके सामने है और यहाँ पर अपना card holder name, card number, expiry date क्या है, उसके बाद ईयर कौन सा है, सीवीवी नंबर क्या है, ये सारी चीज़ें फिल करके आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर पेमेंट सक्सेसफुल करेंगे। उसके बाद जो अगला स्टेप आपका ओपन होगा वो 10 नवंबर से स्टार्ट होगा, 25 नवंबर तक चलेगा फॉर्म सबमिशन का। इस बीच पेमेंट फेल्ड हो गया है, कट गया है और दोबारा से फिर से पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, तो दोबारा पेमेंट ना करें, बचने का प्रयास करें, हेल्पलाइन नंबर यूज़ करें, ईमेल आईडी हेल्पलाइन यूज़ करें, अकाउंट चेक करें कहीं रिफंड तो नहीं हो गया है, दोबारा से लॉगिन करके चेक करें। बहत्तर या फिर फोर्टी एट आवर्स, लगभग 24 से अड़तालीस बहत्तर घंटे तक का इंतजार ज़रूर करें, दोबारा लॉगिन करके चेक करते रहें। यदि फीस सक्सेसफुली कटी है तो अपडेट भी फ्रेंड्स होगी। तो रजिस्ट्रेशन के प्रोसेस में इतना ही, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया, वो मैंने आपको दिखा दिया रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और पेमेंट का प्रोसेस यहाँ बता दिया गया है आपको। ठीक है, और नेक्स्ट प्रोसेस जो है 10 नवंबर से स्टार्ट होगा। पार्ट वन में इतना ही, पार्ट सेकंड के लिए के लिए वेट करना होगा क्योंकि 14 नवंबर तक रजिस्ट्रेशन चलेंगे और उस बीच 10 नवंबर से आपके फॉर्म जो है स्टार्ट हो जाएंगे। जिन्होंने रजिस्ट्रेशन और पेमेंट कर लिया है उनका 10 नवंबर से स्टार्ट होगा, 25 तक वो अपना कंप्लीट कर पाएंगे। अब।